हलो इंजिनियर्स, आज मैं आपके लिए एक most important topic पर वीडियो बनाने वाला हूँ जिसमें बहुत सारे इंजिनियर्स confusion रहते हैं कि जब भी हमारा घर बन रहा होता है तो उस घर में हम staircase बनाते हैं तो उस staircase के अंदर हमारे पास कितनी steps आने वाली हैं यानि हमें कितना riser हो, कितना trade हो तो यह इसकी calculation में हम काफी बार फस जाते हैं लेकिन काफी बार भी ऐसा होता है कि हमारे पास जगह है कि हिसाब से हम अपनी staircase को डिजाइन नहीं कर पाते हैं lack of knowledge की वजह से क्योंकि हमें पता ही नहीं होता है कि हमारे पास जगह है वहाँ पर हमें staircase के साथ देना है हमें dog leg देना है या round देना है या straight देना है तो यह सब कुछ यह जितने भी size होते है staircase depend करते हैं उसके size पर यानि कि हमारे पर कितना space available है जितना space available होगा हमें उची साफ से वहाँ पर staircase को design करना होता है तो आज की इस वीडियो में आप staircase की design की उपर ही बात करूँगा कि हम इसको कैसे design कर सकते हैं तो सबसे पहले हम इसमें पता करेंगे कि riser और trade कैसे निकाला जाता है उसी से आपको पता लगेगा कि riser और trade की साफ से आपको पता लग जाएगा कि आपको उसमें किस आपका staircase डिजाइन आपको करना है आपकी जगेपर तो चली शुरू करते हैं वीडियो को तो यहाँ पर कुछ बेसिक से formula होते हैं जिससे हमें riser पता लगता है और trade पता लगता है तो पहले उनको समझ लेते हैं कि riser क्या है जब भी हम step बनाते हैं अपने staircase बनाते हैं इस तरह से तो इसमें यह जो वाला part होता है vertical part इसको हम क्या बोलते हैं इसको बोलते हैं riser और यह जो horizontal part होता है जिस पर हम अपना pair रखते हैं इसको बोलते हैं trade इसको बोलते हैं हम अपना ट्रेट तो यह राइजर हो गया और यह ट्रेड हो गया अब इसकी कांटिंग कैसे की जाए कि हम कैसे नकाले अपने जो भी हम घर बना रहे हों घर के अंदर हमारे पास कितने राइजर आने वाले तो यह सब तो सब slab top तक का slab top height तो यह हमारे पास होना चाहिए तो अभी मैं अपने case में maximum case में चल रहा है तो वह मैं ले लेता हूँ 3000 mm 3000 mm मतलब 3 meter याने कि जो मेरी height नॉर्मली जो बनाते हम अपना घर वो अपना plint level से slab के top तक कितना रखते हैं 3000 mm याने की 3 meter रखते हैं तो अभी हम इसी case को लेके चलते हैं अब हम यहां देखते हैं कि number of riser कैसे निकलेंगे तो यहां पर हम पहले लेखते हैं number of riser number of riser equal to इसका formula होता है हमारे पास slab top height slab top height divide by riser height तो अब हमें अपने riser की height चाहिए तो मैं आपको एक standard value बता के चल रहा हूं आपके घर में आप कितने भी height का riser रख सकते हो जैसा भी आपको suitable लगे जैसे भी आपके पास जगे available हो space available हो तो यहां हम देखते हैं कि riser की height में यहां ले लेता हूं राइजर height राइजर height है हम यहां लेके चलते हैं 150 mm नॉर्माली हम इतना ही लेके चलते हैं 1500 mm इससे हम बढ़ा सकते हैं इससे कम नहीं करना हमको तो 1500 mm तो हमने अपना riser ले रखाए कम चाहो तो आप कर भी सकते हो लेकिन यह हमना स्टेंटर साइज हो था 1500 mm का तो राइजर की height हमारे पास कितनी है 1500 mm यहां पर slab top height कितना हमारे पास 3000 mm divided by 1500 इसे डिवाइड करोगे तो यह आएगा मेरे पास 20 numbers कितना नमर आगे मेरे पास 20 numbers मतलब मेरे जो slab height है 3 meter उसमें मेरे पास riser लगने वाले है 20 numbers अब बार ही आते है number of trade की number of trade trade इसे निकालते है इसमें number of riser minus 1 तो जो भी आपका riser हो उसमें से 1 minus कर दोगे तो आपके पास number of trade आ जाएंगे 20 minus 1 equal to 90 numbers तो यह 19 numbers आपके क्या लगने वाले है trade लगने वाले है तो बस इतना सा easy है कि riser कैसे निकालना है और trade कैसे निकालना है ठीक तो इसमें तो कुछ ज्यादा basically इतना हमें technical knowledge नहीं चाहिए बस simple formula में पता होना जी कि slab top height कितना है riser का height कितना है divide कर देना है number of riser निकला आएगा जो भी number of riser minus 1 कर देंगे तो हमें 9 जो भी हमारे पास बचला होगा हमारे पास trade का number आ जाएगा अब जो मुश्किल आते हैं वह आते हैं मैं design करने में तो मैं आपके लिए case ले रहा हूं कि मुझे कैसे design कर सकता हूं मैं या पर तो अभी हम बात करते हैं इसको आपना कर लिया होगा और नहीं किया है तो आप इसका screenshot ले ली जी इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं अब हम आप एक case लेते हैं और design करके देखते हैं कि हमारा हम आपर जो staircase है कि शेप का आ सकता है तो मैंने आप एक case ले लिया है मेरे पास जो space available है वो है मेरे पास अब मुझे पता करना है जो मेरा staircase से वो स्टेट आएगा या L शेप में आएगा या C शेप में आएगा तो मैं इसको लोगा के देखता हूं तो यहां पर अगर मैं सबसे पहले ट्राइ करता हूं स्टेट में तो यहां पर मेरे पास राइजर कितना था अगर मैं अपने slab की height slab height वही तीन मीटर लेके चल रहा हूं तो यहां पर राइजर मेरे पास कितना था 20 ट्रेड कितना था नाइंटीन तो नाइंटीन जो ट्रेड है इसी ट्रेड से मुझे decide होगा कितना लेंद लेकी जाना है जैसे मैं यहां पर बनाता हूं एक design आपको इस तरह से यह तो अगर यह धाई-टाइसो का है यह भी धाई-टाइसो होगा और यह भी धाई-टाइसो होगा तो यहां से by यहां थी विद्न हुगे डिपांट इस पर कर रहें इस की लेंद पर तो यह थाई-टाइसो-टाइसो कितना हो गया वन-मीटर थ Guillette है कि मुझे यहां से यहां तक वन मीटर का स्पेस चाहिए इतनी साइच के ट्रेट को लगाने के लिए तो वस्ट पता करना है कि मेरे पाइज तीन मीटर का स्पेस अवेलबल है क्या इसके अंदर हमारे अब इस प्रॉप्लम से बचने के लिए मुझे आप डिजाइन करना होगा वह एक लेकिन नहीं आ पार है क्योंकि मुझे इतनी जगे की रिक्वाइड है लेकिन अब मैं क्या करूंगा और चेंज करके ऐसे जाएगा ऐसे जाएगा तो यहां पर मुझे लेंडिंग देनी पड के चलता हूँ जो मेरे पास टेर केस है उसका फॉल एकिशल रहा हूं हूं लेकि कर रहा हूं में 0.5 यहां पर मुझे 0.5 मीटर का क्या देना पड़ेगा लेंडिंग दीना पड़ेगा 0.5 मीटर का तो इस पूरे 3 मीटर में से 0.5 तो यह माइनस हो गया तो मेरे पास कितना बच रहा है only 2.5 मीटर तो 2.5 मीटर के अगर मैं देखू यहां पर कितने मेरे ट्रेड आ सकते हैं तो number of trade number of trade कितने आ सकते हैं 2.5 यानि कि 2500 में डिबाइड बाइड़ 200 कट करेंगे तो 10 यानि कि मैं 10 trade अपने यहां पर ले सकता हूँ तो देखो गिनू 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और यह 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और यह 10 और यह 10 इसके बाद यह lending आ गया तो यह कितने नम्मर का हो गया है अब मेरे पास कितने बचे हैं मेरे को 19 trade लगाने थे लेकर अभी मेरे जो चोके है 11 तो मुझे 8 trade की और need है तो 8 trade को मैं कहां दूँगा यहां पर लेकिन यहां पर मेरे पाद कितनी बचे हुई है 2 meter तो मुझे चेक करना है कि 2 meter में मेरे पास कितने टेड आ सकते हैं तो यहाँ पर हम देखेंगे number of trade in 2 meter, तो वो ही आएगा मेरे पास 2000 divided by 250, अगर मैं से cut करूँगा, तो 8 trade आ रहे हैं, कितने आ रहे हैं मेरे पास? 8, तो बिल्कुल correct हो जाएगा, 11 और 8 कितने हो जाएगे? 7, 8 और यह जो वाला है, यह actual पर मेरा 20 वाली trade रहेगा, लेकिन यह मेरा slab के अंदर add हो जाएगा, यह किसके अंदर add हो जाएगे मेरे पास, slab के अंदर, इसलाब में सको count नहीं करते हैं, तो यहाँ का इसको देखें, 11, 12, उसको open कर लेते हैं, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, तो देखांगे मुझे उसके shape जो भी space available था, उसके साब से मुझे design करना पड़ा उसके अंदर L-shape का staircase, अगर मैं इसके अंदर state देने वाला होता, अगर मुझे के अपल state ही चाहिए, तो उसके लिए क्या करना पड़ता है, मुझे अपने trade का size कम करना पड़ता, अभी मेरे trade का size कितना है, 250 250 mm है, 250 mm के साब से मुझे L-shape में ही देना पड़ेगा, तभी मेरा staircase top slap पे top तर पॉंच पाएगा, नहीं तो कहीं नीचे रह जाएगा, अगर हमने उससे साब से calculation नहीं किया, यह उपर भी बढ़ सकता है, तो अब मुझे पता करना है, मुझे तो state देना है, requirement अगर मेरी है, कि मेरे पास यह धाई मीटर भी available ना हो, सबसे पहले तो आपकी समझ में आ गया होगा, तो आप इसे note कर ले, फिर मैं आंके बढ़ता हूं कि इसे और कैसे change कर सकते है, यहाँ पर मान के सल तो मेरे पास यह space available है ही नहीं, मेरे पास जो space था, वो केवल इतना ही available है, अब 200 mm लेके देखता हूं, क्या 200 mm में कम हो रहा है, 200 mm में कितना आ रहा है, तो यहाँ पर 3000 है, total length, divided by मैं 200 करूंगा, तो यह लगबा कितना आएगा, 15 steps आएगी, अगर 15 steps आ रही है, तो इसका मतलब क्या है, यह मुझे तो 19 चाहिए था, लेकिन मेरे 15 steps आ तो भी नहीं हो इसके लिए मुझे राइजर की height बढ़ानी पड़ेगी, यहाँ पर मुझे क्या करना पड़ेगी, 200 mm से में नीचे लेके जाएगा, तो बहुत छोटा trade हो जाएगा, तो मैं अभी इतना ही trade रखता हूं, अब मैं राइजर का height बढ़ाता हूं, क्योंकि राइजर का height बढ़ राइजर, अब number of riser कितना आएगा, तो total slide wide divided by 200, cut करेंगे, कितना आएगा 15, यह लोग correct हो गया, तो correct 15 trade लगने थे, तो अगर मैं 200 का riser रखता हूं, 200 का ही trade रखता हूं, तो correct मुझे 3 meter की space में मेरे पास जो staircase होगा, वो state बन जाएगा, तो बस आपको ऐसे ही design करना है, वो आपको बार-बार calculation करके देखना पड़े हैं, कि आपका वहाँ पर staircase किस side का आ सकता है, state आ सकता है, या L ship में आ सकता है, या C ship में आ सकता है, तो engineers, आज की इस वीडियो में मैं इतना ही रखता हूं, और अगर आपको इस से credit और कोई भी doubt होते हैं, तो आप मेरे comment box में, comment करक में मुझे बदा सकते हैं, तो मैं आपको जो भी doubt होगा, मैं इसको clear करूँगा, और engineers, जाते जाते मैं आपको इस चीज और बता दूँ, मैं इंदोर ब्रांच से corporate trainer अमित, हर महीने की यहाँ पर एक तारिको नया बैस start करते हैं, civil guru जी, अगर आपको भी इस तरह की knowledge और practical training करनी है आपको, तो आप अभी call कर सकते 911-001234 पर और inquiry कर सकते कि कैसे मैं यह training जोइन कर सकता हूं, तो मिलते हैं next video में